जो परंप्रधान के च्छाय हुए स्थान में बैठा रहे, वह सर्वशक तिमान की च्छाया में ठिका ना पाएगा मैं यहोबा के विशे कहूंगा, वह मेरा शरंस्थान और गड़ है, वह मेरा परमेश्वर है, मैं उस पर भरोसा रखूंगा वह तुझे बहेलिये के जाल से, और महामारी से बचाएगा, वह तुझे अपने पंखों की आड़ में ले लेगा, और तू उसके परों के नीचे शरंड पाएगा, उसकी सच्चाए तेरे लिए धाल और जिलम ठहरेगी तू ना रात के भाय से डरेगा, और ना उस तीर से जो दिन को उड़ता है, ना उस मरी से जो अंधेरे में फैलती है, और ना उस महारोग से जो दिन दुपहरी में उजारता है तेरे निकट हजार और तेरी दाहिनी और दस हजार गिरेंगे, परन्तु वह तेरे पास ना आएगा परन्तु तू अपनी आँखों से दृष्टी करेगा और दुष्टों के अंत को देखेगा हे यहोवा, तू मेरा शरंस्थान ठहरा है, तूने जो परंप्रधान को अपना धाम मान लिया है इसलिए कोई विपत्ती तुझ पर ना पड़ेगी, ना कोई दूख तेरे देरे के निकट आएगा क्यूंकि वह अपने दूटों को तेरे निमित आग्या देगा, कि जहां कहीं तू जाए वे तेरे रक्षा करें वे तुझ को हाथों हाथ उठा लेंगे, ऐसा ना हो कि तेरे पावों में पत्थर से ठेस लगे तू सिंग और नाक को कुछलेगा, तू जवान सिंग और अजगर को लताडेगा उसने जो मुझ से स्नील किया है, इसलिए मैं उसको चुडाऊंगा, मैं उसको उंचे स्थान पर रखोंगा, क्यूंकि उसने मेरे नाम को जान लिया है जब वह मुझ को पुकारे, तब मैं उसकी सुनूंगा, संकत में मैं उसके संग रहूंगा, मैं उसको बचा कर उसकी महिमा बढ़ाऊंगा मैं उसको दीरगायों से त्रिक्त करूंगा, और अपनी किये भूले उद्धार का दर्शन दिखाऊंगा भजन सहिताई क्यांवे